समय और जरूरत बल्दते ही सब के चहरे बेनकाब हो जाते हैं, पता नहीं या तो हम में कुछ कमी आ जाती है, या वो एक्टिंग अच्छी करने लगते हैं। खुदा ने बहुत सी अच्छी चीज बनाई है, उसमें एक हमारा दिमाग भी है, बस उसे यूज करने के लिए बता देता तो हम भी करोरपती बन जाते। जिन्दगी और स्विम्मिन में एक चीज कॉमन है, तैर गए तो पार नहीं तो बीच मज़दार। किसान की भी क्या दुविधाच्छत तब की है, उसकी फिर भी बारिश की दुआ करता है। दर्द तब होती है, जब खुद को ठोकर लगती वरना दूसरों के तो सिर्फ लहू ही नजर आते दर्द नहीं। दर्द तब होती है, जब खुद को ठोकर लगती वरना दूसरों के तो सिर्फ लहू ही नजर आते दर्द नहीं। कोई आपको छोड़ के चला गया, तो क्या हुआ अब जो वो मिले उसकी दुनिया ठहर जानी चाहिए। कभी कभी हम अनजाने में वक्त पर पावर रख देते हैं, इसलिए जिन्दगी मुह के बल गिर जाती है। लोग कहते हैं जिन्दगी मिली है अपने हिसाब से जीने के लिए, लेकिन वही लोग सुभा होते ही किसी और के हिसाब से जीने चले जाते हैं। उन्होंने हमें पढ़के इस तरह रख दिया जैसे लोग पुराने अखबार को रख देते हैं। जो हाशिल नहीं होती है, बस वही याद रह जाती है, बाकी देती तो बहुत कुछ है जिन्दगी। एक दिन खुद की तलाशी ले ली, जो भी मिली वो अपनी थी, लेकिन अपनी नहीं लगी। मैंने हिसाब में रहने वाले लोगों को बहिसाब होते देखा है, आई मैंने लोगों को बदलते नहीं बेनकाब होते देखा है। आलातों ने जो चैप्तर सिखाया है, उसके एक-एक शब्द याद रहते हैं। सक्सिस्फुल बनाना है, तो एलर्ट रहिए दुनिया आपको स्मार्ट बना देगी। कुछ ऐसे भी है जो इशारों से दूसरों के विचारों को दबा देते हैं। आज कल लोग कॉल करना भूल जाते हैं, लेकिन हिसाब लगाना नहीं भूलते। दिमाग के भी बैंडेज होने चाहिए, आए कुछ लोग शरीर से नहीं दिमाग से पैदल होते हैं। कल रात जिन्दगी मेरे सपने में आई थी, और कहा कब तक चलेगा किसी और के पीछे अब खुद के पीछे चल। रास्ता सही होनी चाहिए, क्योंकि कभी कभी मन्जिल रास्तों में मिल जाती है। आज कल सब यही कहते रहते हैं, वक्त नहीं मिलता। मझे समझ नहीं आता की बिजी वक्त रास्तों में मिलता।